आपको पता है कि जो डॉक्टर होते हैं उनकी जो हैंड राइटिंग होती है वो स्लॉपी होती है मलब वो खराब होती है जिन्दी किसी को समझ में नहीं हाती है बस उस राइटिंग को उस हैंड राइटिंग को तो समझ सकता है यह अमेरिकल स्टोर वाले समझ सकते हैं कि आप जगह है जहां पर लोग रहसे में नेन की बिमारी है वह चलते यह रहते हैं तो जाते हैं कोई भी काम कर देखे तुरंद जो है वह आन देश्पॉर्ट सो जाते हैं तो लेट्स गो एंड वीडियो की तरब चलते हैं और अमेजिंग फैक के बारे में जाने जाने हैं Fact No.15 क्या आपको पता कि कजाकिस्तान में एक गाउं है उस गाउं में जो है लोगों सोने की मलब रहस में नेन की बिमारी हो जाती है इस बिमारी की सुरुआत जो है अप्रेल 2010 को हुई थी इस बिमारी में होता क्या है कि इनसान जो है मतलब वो चलते हलते जो है सो जाता है मतलब वो कोई काम करता रहता तरण सो जाता है मतलब उसको नेन आती है रहस में नेन कभी भी आ सकती है इस गाउं की अबादी जो है 600 है और 14 पर्सन लोग इस बिमारी की चेपट में आ चुके हैं इस बिमारी में होता क्या है इनसान जो है अचानक उसको नींद आती है रह समय नींद यह निन कोछ घंटों के लिए होते है। कुछ महीनों के लिए नेइंद में आपके सूझाता है। मलब एसकूल में आइज बत्धταν कि बात कि बसुर हैं, इस बीमारी का इलाज जो कोई साइंटिस्ट, नी स्हीं सुखते हैं। और मतलब बहुत से डॉक्टर एक एनाम है, इस बिमारी में जो हमारे माइंड में एक तरल पदार्द होता है, उसकी कौंडरी बढ़ जाती है, और बढ़ने से क्या होता है, इनसान को रहसे में निद आ जाती है, कजाकिस्तान का यागाउं यूरेनियम की ख़दान के पास लो और अब तक देखनों कुछ मिला नहीं है, और यह जो है रहसे में निद की बारी एतनी ज़दा खतरनाक है, कि इसके बारे में अभी तक डॉक्टर्स और साइन्टिस्स जो है, इसके बारे में पता नहीं लगा पाए, यह जो सोने की रहसे में सोने की बारी है, खुद में कॉंप्री किटरיח जो है, एक कॉंप्रिक्लिक्टर से बीमारी है, वायक नमबर फॉरीं, क्या आपको पता है कि जो आस्फरीच होता है, जो शुतर मुर्ग होता है, उसका जहन дिमाग, उसके आँंग से च्टर चोटा होता है, कहना म्लब है कि उसका जो आंख होता है, आज सबसे लंबी कार 1990 में जी और बर्ग ने बना रहा था जिसकी लेंथ जो है और क्या आपको पता है इसको अमेरिका वाले जो है इसको तो अमेरिकल ऑफिशली जो इसका नाम था अमेरिकन ब्रेंग कार नाम रखा और तो इसके लेंथ है 30.5 मीटर लंबी है मतलब सारे 30 मीटर लंबी और इसके पास 26 वेल्स है और स्वेंग पूल डाइविंग बोल्ड के साथ एक मलब बहुत सारे किंग साइज वाटर बेर है और इसमें एक और अमेजिंग फैक्ट ये है क कि इसके साथ एक हैलिकाप्टर लैंडिंग पैर है पाइक नमर 12 लेस्ट इस्टिवर्ट नाम के एक शक्स है जो आश्रेले से बिलॉंग करते हैं इन्होंने क्या किया इनकी जो टाइप राइटिंग है मलब की हाथ से लिखा क्या लिखा इन्होंने जो है वन टू टेम इवucky ह?. यहा कि वहीं ellen तो से लिखा और इनको लिखने में 16 साल लगे और इनकी जो है इनकी है तो टीम डाराइटिंग उनकी है इसार थला फरन है। और इनको जो लिखने में सोदा साल तो लगे और जो एक हजार इंक रिबेन लगे और नाइंटीन नाइन जीरो शीट पेपर लगे पैक नमबर अववेवन आपको हमारे स्क्रीन पर एक इमेज दिख रही है इस इमेज को आपको देखकर में क्या लग रहा है असल लग रहा है कि यह जो हाउस है इसको बतलब कॉन्फ्रेक्ट किया गया है किसने किया था जो टिंसी और जैलेस्की डिजाइन किया था और इस हाउस को जो है दा लिटिल कुरूग्ड हाउस के नाम से पूरे वर्ल में जाना गया दर्समाजिक क्वैल लर्फसमाज लिटीो नोबीन किया्स एटना जालते हैं उसमें लोट्री उतना पाई सब्सक्राइब करते यह अगजिया लेडी गे तैंकी दो मैंका करती तुम एक और इंगे पास आए और बोले के ऐसा है तुम भी जो सब्सक्रार लोट्री खेलो तो ये मना गर दी और यह कहते कि मालब लाट्री खेलना जो वेस्टिंग उफ मनी पैसे के बरबादी है तो यह बोली कि मतलब मैं यह नहीं पास इन्होंने टेन डॉलर में इसको पर्चेस किया और उस वक्त उनी के सामने जहां पर्चेस के उफ़ इस क्रैश करने के बाद वो जो है यह जो है वन मिलियन दॉलर की यह ऑनर हो गई जब यह 10 लाइक की वन मिलियन की आनर हो गई इनके हैस्बैंड देकर इतने ज़ाद खुश है और यह उस वक्त वो दिखाएं कि देखो जो है इसमत वह हर वक्त साथ नहीं रहता है और जो है मतलब 10 लाइक मतलब समझ सकती है डॉलर जो है इंडियन डॉलर सेवन मतलब 7 करोड चालिस लाइक रुपे इंडियन डॉलर के साथ समझ सकती है तो मतलब जब इनका यह ओपर फुला यह 10 लाइक डॉलर की आनर हो गए फिर उसी पैसे जो पैसा इनका लॉट्री में खर्चा हुआ तो उनका प्य किया और यह घर मलब घर खरी दी मतलब बहुत कुछ इस पैसे स्क्राइब याम में यह फिल रहा है इसमें जो मजब करें एक गरी एक जो Kyra इसको करना है स्पे आ पिछेसर इस इन्गिलों आपको पता है कि जो रूबिक क्यूब होता है वह उसमें होता है हम लोग जो है उसको फॉल करते हैं वह फॉल करते हैं पांच में दस मिनद पंदरा मिट इवन बहुत है इसको जो है सारे कुछ जो है एक लेयर में मैं बात करा हूँ चाहना के यू शैंग दू कि जिसने जो है बतलब 3.47 सेकंड में प्राइब चार सेकंड के अंदर उसने जो है इसको सौल कर लिया था और उसने जो है गीनि इस वर्ड रिकॉर्ड कायम किया था देट समेजिंग फैक नंबर सिक्स जिसे कि होता कि हम सब को अगर केंपिर पे टाइप करना हो तो अपने हैंड से टाइप करते हैं तो सची स्पीड होती है बात कर रहा हूं हैदराबाद के मुहम्मद खुर्शीद हुसायन की जो अपने नोज से मैंस करने को नोज से अपने सब्सक्राइब करते हैं और उन्होंने जो है मतलब 3.43 सेकेंड में 103 के एक सेंटेंस बनाया और इन्होंने ऐसा करने के बाद इनका जो नाम है गिनीज वर्ल्ड डिकॉर्ड में खायम है टैक नंबर फाइव क्या आपको पता है कि जो एस्ट्रो नॉट होते हैं जब वो इस जो उम्र होती है दस मिली सेकेंड घट जाती है इसा तब वह जब अमेरिका के स्कॉर्ड कैली 340 जो है इस पेस पर बिताने के बाद अर्थ पर आएं तो उन्होंने देखा कि उनकी जो हाइट थी टू इंच बढ़ चुकी थी और जो उनकी उम्र थी वो 10 मिली सेकेंड घट चुकी थी ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम इस पेस पर अर्थ पर आते हैं तो हमारी बैक बोन से एक बॉन होती है वो क्या होती है वो ग्रेंविटेशनल फॉर्स की गेर हाज़री में बढ़ जाती है प्रेक नमबर फोर कि आपको पता है कि जो बारिश होने से पहले क् देखेए ऐस要 होता है जब स् होने वाला लाटा है तो क्या होता है कि मतलब जो वह समय हो जाती है जब हो जाती है तो मलessäको च्छोड़े होटी कि मुझे ? हम जानते हैं कि मदलब उसके नमी के दर water होता है, और स्टो जो होता है, पॉस्टिव चार्ट्स और नेगेटिव चार्ट्स से मिलकर बना होता है, तो जब यह dense form में बादल form से जब यह moisture form में आती है, तो हवा जो होता है, एर, इसको pressure देती है, तो मदलब जब air इसको pressure देग जब air से reaction करेगा, तो water, जो moisture के अंदर plus और minus, पॉस्टिव चार्ट्स और नेगेटिव चार्ट्स आएंगे, पास आएंगे, पास आने से होता है, जब वो पास आते आते जो है, मतलब अपने आप से इतम close आते हैं, तो हवा आकर उन लोग क्या करता है, उस पर reaction करता है, उ लाइट इड़ाती है, लाइट होने के बाद जो तब गरस्ति एंगेट उसके लाइट जो हम तक हमारे आखों तक पहुंच जाती है, और आवा आती है, तो मतलब और एक कॉष्चन यह भी होता है, कि मतलब आवास बात्म आती है और बिजली की चमक पहले हमारी आखों पर एट करका है in the साउड में कि साउंड की साउंड में क्या होता है थरी हांड्रिट में एक सकेन्ड में थ्री हानाथ Milan 143 मेडर वो ट्रेवल करती है तो हम देख रहे हैं कि इस की स्मID कि स्पिड जादा है तो वह हम तक वहजाद पहले पहुचती है दीजिजम फमकरता है को होगि में फ्रमीelles कि स्पिड हर्ग हो आँसकी स्पीड होती है जैफ पीटर उन्हों किया कि उन्हों दुनिया की मोस्ट हाविस्ट बैसकल अब देवर्ड वर्लब दुनिया की सब से भारी साइकल बनाया उसका जो वेड था 860 किलोगराम मिन्स 860 किलोगराम उसका वेड था फैक नंबर सेकेंड आप जो है डिजिट ले वन से 100 तक इसको एड़ करें से 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 प्लस सम्चिंग करते करतें प्लस 99 प्लस 100 इसका जो सल्यूशन आएगा 50-50 आएगा जो फैक नंबर स्ट आपको पता है कि जो दॉक्टर्स की जो हैंड राइटिंग होती है जो उनकी लिखावट इतनी ज्यादा खराब होती है उसको हर इंसान नहीं पड़ पाता है उसको एक कंपाउंडर कोड़ पाएगा या कोई डॉक्टर पढ़ पाता है देखिए ऐसा इतने सारे लोग कंपटेशन फैस करने रहते हैं उनको इतना जदा लिखना पड़ता है कि मतलब वो अपनी अच्छी आशी राइटिंग खराब पर बैठते हैं और क्या आपको बता है कि मतलब वो जिसे कि डॉक्टर जो लोग डॉक्टर होते हैं तो उनको एक दिन में कम स 50 प्लस उससे आदा से कंवी हो सकता है उनकी जहन में जो होता है दवा कर प्रेसर रहता है मेलिसम अगर जो चीज हम सेकेंड में उसको हम साथ से केंड में उसको पांट जो लिके इसलिए मतलब डॉक्टर जो है अपनी राइटिंग खराब कर लेते हैं और यह जब यह प्ट और लास्ट वर्ड को देखते हैं और वो उपने जहन में सोज़ेते हैं अच्छा हां इसको खासी की जिमारी है पहला वाड या लास्ट वर्ड यह सोच कर दवा दे यह लेकिन ऐसा नहीं करने से एक साल में जो है दस लाक लोग दस मरीज दों मरते हैं मलब डॉक्टर्स की ला अगर वो कैप्टर लेटर्स में लिखेंगे तो उनको जो है इस तरह के दिक्कत नहीं आएंगी एक साल में इतने मरीज नहीं मरेंगे और कहने के मलब यह कि लोग के जहन में एक मलब माइंड से आगया है कि मतलब जो डॉक्टर्स जितना जॉदा स्वापी में लिखेगा अब जो नहीं लेटा है और देखता है और यह दॉक्त बहुत बड़ी है मलब इसने जो है इस वापी में लिखा है मतलब अन्म रीडेबल है इसको सिब कोई मतलब एक डॉक्टर ही पर सकता है जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए डॉक्त लोगों को चाहिए कि मलब कुश्कों य और कि आपको पता है कि डॉक्तर की इस लिखावट को मुझा इस वाफी हैंड औरिंग कहते क्या है ड्री पारइस कहते हैं Grip One NET अनुद्स तेस्पर ने कि आक जायर को डॉक्तर्स की जो है ओड़ाइटिंग को